देश को 34 साल से एक नई एजुकेशन पॉलिसी का इंधिजार था और पिछले 5-6 साल से कई बार चर्चा सुनने में आ रही थी कि नई पॉलिसी बन रही है उसके कुछ डाफ्ट सरफ डाफ्ट पर बीच में आए फिर एक फाइनल डाफ्ट दिल्ली सरकार को भी मिला था उस प के बाद एक पॉलिसी सामने आई है मोटे तोर पर देखें तो ये चववन पेज की पॉलिसी है नई एजुकेशन पॉलिसी एक अच्छा प्रोग्रेसिव डॉकुमेंट है फॉर्वर्ड लॉकिंग डॉकुमेंट है एक कह सकता हूं मैं जो आज की एजुकेशन सिस्टम की चुनोतियों को और उसके फ्लॉस को उसकी खामियों को सुगार करता है आज हमारी शुक्षा विवस्ता में क्या खामियां हैं क्या चुनोतियों हैं उसको सुगार करता है और उसके बेस पर क्या होना चाहिए जरूरत क्या है उस पर बात करता है लेकिन इसकी सबसे बड़ी समस्या है इसकी यह है कि ये इसकी दो बड़ी समस्या है पहले तो ये पुरानी समझ और पुरानी जो एजुकेशन की परंपराएं चल रही है उनके दवाव से मुक्त नहीं हो पाया उन्हीं के बोज से दबी हुई पॉलिसी है तो एजुकेशन के प्रती जो हमारी पुरानी समझ रही है और जो पुरानी परंपराएं रही है उनसे दबी हुई पॉलिसी है दूसरा जिन सुधारों की इसमें बात की गई है जिन जरूतों की इसमें बात की गई है कह रही हैं, यह कह रही हैं, तो ऐसा कह रही है, जिससे समझ में आ रहा है कि कुछ समझ में निया हैं, policy makers को. So, in nutshell, अगर मैं कहूँ, तो basic principles are good, but implementation कैसे होगा, इस पर policy चुप है, भविश्री की जरूरतों को अच्छे से रखती है, लेकिन आज की विवस्था को भविश्र की जरूरत तक लेकर कैसे जाएंगे इस पर policy चुप है तो मैं पहले कुछ ऐसी चीजें रख रहा हूँ इस policy की जो मेरी राय में अच्छी है और होनी चाहिए सबसे पहली और सबसे important चीज जो इस policy के कल खबर भी मिली मुझे जब आप लोगोंने news देनी शुरू की और मैंने भी इसको पढ़ा इसमें decision लिया गया है कि HRD ministry का नाम बदल कर education ministry कर दिया जाएगा यह अच्छी बात है यह बहुत अच्छी बात है और मैं पिछले 5-6 साल में कम से कम सो मरतबा इस बात को कह चुका हूँ कि शिक्षा देने का काम मानव संसाधन विकास का काम नहीं है मानव संसाधन केवल टूल विक्सित करने का काम है शिक्षा एक अलग काम है और शिक्षा का काम हम शिक्षा के रूप में करें मानव संसाधन उसका एक हिस्सा है तो अच्छी बात है कि हम शिक्षा पर बात कर रहे हैं और शिक्षा मंत्राले हमारे देश में होगा ये अच्छी बात है लेकिन मैंने जब ये बात है कहीं थी कि मानफ संसाधन विकास मंत्राले से हमें शिक्षा काम नहीं लेना चाहिए शिक्षा मंत्राले से मानफ संसाधन क थोड़े सा काम लेना चाहिए और बाकि शिक्षा की कम करने चाहिए तो इस वथ या काता Okay को उसके पुरी की पूरी तासीर बदलने पड़े डिपार्टमेंट की कारी नाम बदलने से कुछ नहीं होने वाला है लेकिन इस policy में दिख रहा है नाम ही बदल रहा है काम हम अभी भी संसाधन विकास काई करेंगे पर फिर भी कुछ अच्छी चीज इसमें है जैसे अर्ली चैल्लूड एजुकेशन को इसमें पहली बार मेन फ्रेम में लाने की बात कही गई है अर्ली चैल्लूड एजुकेशन का मतलब तीन साल से छे साल के उम्र के बच्चे, दुनिया के बहुत सारे देशों ने ये इस्टेडी किये हैं कि तीन से छे साल के उम्र के जिन बच्चों को अच्छी एजूकेशन मिलती है, सही समय पे सही guidance, सही nurturing मिलती है, वो आगे जाके intellectually, financially अच्छा परफॉर्म करते हैं, ये दु community engagement किया जाएगा, यह भी अच्छी बात है, दूसरी अच्छी बात इसमें यह है कि midday meal के साथ साथ इसमें जिक्र किया गया है कि बच्चों को breakfast भी दिया जाना चाहिए, अच्छी बात है, एक कोर, हर एक बच्चे को आगे education में course choice के लिए options खोले गए हैं, physics के साथ साथ बच्चा music भी ले सकता है, physical education भी ले सकता है, music लेने वाला बच्चा mathematics ले सकता है, यह course options खोले गए है, यह एक अच्छी प्रोग्रेसिव बात है, B.Ed को, foundation year में जो पढ़ाई है, मतलब nursery, kg, पहली दूसरी, तीसरी तक के जो class के पढ़ाई है, उसको foundation year बोलेंगे, यह mother tongue में कर रही आएगी, यह भी अच्छी बात है, इससे बच्चे की, जो वो उम्र है, वो बौधिक विकास पे जादा है, उसकी उर्जा खर्च होगी बच्चे की, और यह एच्छा progressive step होगा, बीएड को चार साल का है, किया जा रहा है, और जो और graduation वाले बच्चे, उनको भी options दिये जाएंगे, दो साल के, एक साल के बीएड करने के, वो भी अच्छी बात है, कुछ regulatory agency, राष्ट्रिय शिक्षा आयोग बनाने की बात की गई है, इस पर यह प्रयास अच्छे हैं, लेकिन इसके formation पे concerns है मेरे जो मैं आगे रखूँगा, कुछ और अच्छी बाते की गई हैं कि inclusive education लानी है, easy to understand परिक्षा होनी चाहिए, practical approach होनी चाहिए, यह सारी goody-goody बाते हैं हम education के बारे में पहले भी करते रहे हैं, कोई नहीं नहीं है, लेकिन education policy में इनको लाना अच्छी बात है और इस पर फिर चर्चा हो सकती है, अब मैं एक एक करके इसके कुछ critical points की और आपका ध्यान दिलाना चाहता हूँ, जिसकी वज़े से मैंने कहा कि इसमें दो खामिया हैं, पहली खामिय यह है कि यह अपने पुरानी समझ और पुरानी परंपराओं के बोज़े दभी हुई policy है, उससे मुक्तिन हो पाई है, और पहला point है मेरा, मैं कहूंगा कि यह policy highly regulated, poorly funded education model देती है, highly regulated, poorly funded, highly regulated कैसे है, यह policy कहती है कि साब एक education department होगा, जो policy making का का काम करेगा, दूसरा direct rate of education होगा, जो सरकारी स्कूल की operations देखेगा, तीसरा अलग से स्कूल की regulatory authority होगी, जो government school, private schools को regulate किया करेगी, चौथा शिक्षा आयोग होगा, राज्योंकार केंदर का, उसका अपना एक अलग निदेशाले होगा, पाच्वाँ, SCRT अलग होगा, SCRT, NCRT होगे, फिर शिक्षा का board होगा, तो education department अलग, direct rate of education अलग, regulatory authority अलग, शिक्षा आयोग अलग, यह सारे ऐसा घचमच करेंगे, यह सारी एजन्सियां आपस में टकराती रहेंगी, SCRT का फिर भी काम अलग है, mandate है, बोर्ड का भी हम कह सकते हैं काम एकदम परिक्षा लेना कह है, उस पे अलग दृष्टिकोर्ण है, पर policy making, government school चलाना, regulatory authority, फिर शिक्षा आयोग, सलहा देना, फिर और उसका भी अपना direct rate होगा, फुल-fledged, ये सारी एजन्सियां आपस में टकराती रहेंगी, ये लड़ती रहेंगी, इनके, इनके, इनसे education क्या निकल के आएगी, इसलिए मैंने का highly regulated है, और poorly funded कहा मैंने पहले point में, शिक्षा निती कहती है, राष्टिय शिक्षा निती जो पेश की गई है, कल approve की गई है, ये साथ 6% GDP का हमें education budget पे देना चाहिए, और ये बात आज नहीं की गई, 1966 से कोठारी कमिशन के समय से इस देश में इबाग की जाती रही है, ये साथ 6% GDP का, वो हमें education पे खर्च करना चाहिए, आज शिक्षा निती फिर से वो भी बात धोरा रही है, पर ये होगा कैसे, 1966 से लेके आज तक हम अपने शिक्षा बजट को GDP के 6% के नजदीक नहीं ला पाए, अब कैसे ले आएंगे, इस पर education policy, कोई policy नहीं बताती, तो 66 में भी बात कर रहे थे, 2020 में भी यही बात कर रहे है, policy कहती है कि 10% education पे अभी घर्च हो रहा है, इसको हम 20% लेके जाएंगे, अगर कानून नहीं बनाओगे, तो कैसे लेके जाओगे, अगर इस बारे में rules नहीं बनेंगे, कानून नहीं बनेंगे, मैंने पहले भी जब यह बात कही थी, कहा था कि 6% of GDP education पे खर्च किया जाएगा, केंद्र सरकार और राज्य सरकार द्वारा इस बात का कानून बनाना पड़ेगा, जब तक कानून नहीं बनाएंगे, कोई राज्य सरकार, कोई केंद्र सरकार कोई का दुक्का कर ले, राष्ट्री इस तर पे तो कोई नहीं होने वाला, कैसे होगा, कौन परसेंट, 6% पे लेके जाएगा, तो देश भर के लिए एक कानून की जरूत है, लेकिन वो उसकी बात नहीं करती, बस ये पॉलिसी में कहती है, साब 1966 से पॉलिसी चली आ रहे, आज तक तो 4% भी नहीं होगा, 5% भी नहीं होगा, 3% पे खड़े हम, तो अब कैसे जाएंगे, इस पे पॉलिसी चुप है, दूसरा पॉलिसी में, फंडिंग को लेके सीधी बात नही कहींगे, पॉलिसी एक जगे कहती है कि नर्सरी से 12 में, अभी जो राट आट ये में, पहली से 8 में तक की एजुकेशन फ्री है, कंपल्सरी फ्री एजुकेशन है, उसको कहती है, नर्सरी से 12 में तक फ्री कंपल्सरी एजुकेशन होनी चाहिए, पर पॉलिसी कहती है, कैसे ह कि इसको आगे जाके examine करेंगे और 24 साल बाद policy ले के आए जल आपने policy बनाने में लगा दिये अभी भी आप लिख्के दे रहे हो कि हम कि इसको examine करेंगे कैसे ओगा यह कर के रहे तें चैसल से हैं कि अगर आप यह नहीं बता पाई जह साल बाद यह 34 साल बाद सरकार मिला के तो भातिजनता पार्टी की पूरी लिडर्शिप कर क्या रही थी इस पर तो ये education की एक बड़ी समस्या है funding और उस funding के बारे में कोई solution ये policy नहीं दे रही है आज education funding की कमी का रोनार हुदी है तो ये एक बड़ा problem है इसलिए मैंने इसको कहा कि highly regulated poorly funded है कई सारे IO committee फलाना डिमका और उसके बाद में कुछ नहीं अब कुछ और प्रस्ताव है जैसे मैंने कहा early childhood care अच्छा है 3-6 साल तक mainframe में लाना लेकिन इसमें भी problem यह है कि ये दो model दे रहा है जो अभी existing है एक model है आगनवाडी का model वहाँ भी early childhood care की जाएगी दूसरा है pre primary का model nursery kg वागर है school है कहने को तो कहती policy की साब समान education दी जाएगी लेकिन मुझे बताइए कि एक बच्चा आगनवाडी में जा रहा है और एक DPS के pre primary में जा रहा है दोनों को समान education कैसे मिल जाएगी समान education मिली नी सकते एक को आगनवाडी worker पढ़ा रही है एक को बहुत qualified pre qualified teacher पढ़ा रही है तो दोनों जाने वाले बच्चों को एक इस तरकी education की बात तो कर रही है पर model में ही fail है एक अंगनवाडी का model है एक pre primary का model है और इसमें teachers की कमी को policy कहती है साब इसमें teacher engagement जो है community engagement पर कर लेंगे तो आज सरकारी स्कूलों में मैं दिल्ली की बात कर सकता हूं और देश भर में हम जानते हैं सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चे जिस community से आते हैं उसमें बहुत बड़े बच्चे बहुत बड़ी संख्या में बच्चे first generation learners है जब first generation learners हैं तो उस community में ऐसे लोग कह से आएंगे जो स्कूल में आके वोलिंट्री करके पढ़ा लेंगे और गाउं देहत में क्या होगा वहाँ पे भी सरकारी स्कूलों हम कह रहें कम्यूटी से लोग निकल के आके पढ़ाने लगेंगे सारे स्कूलों में अप लिया होगे community से लोग तो चुप है इस पर दूसर स्कूलों का इसतर इतना शांदार कर दो कि किसी को अपने बच्चे प्राइवेट स्कूल में भेजने ना पढ़ें तब देश आगे बढ़ेगा लेकिन ये पॉलिसी सरकारी स्कूलों को इंप्रूव करने की अपनी जिम्मेदारी से भाग रही है ये पॉलिसी इस पर कोई बात नहीं करती कि सरकारी स्कूल सिस्टम को देश में सुधारा जाएगा और इतना अच्छा किया जाएगा कि लोग प्राइवेट स्कूल पर डिपेंड ना करें बल्कि इसके उलट ये पॉलिसी प्राइवेट स्कूल एजुकेशन को बढ़ावा दे रहे हैं इस पॉलिसी आज सारे कोई कंपरी नहीं चलाती है हमारे देश में इसको समझने की जरूत है इस लाइन को एजुकेशन को जो प्राइवेट स्कूल भी है वो ट्रेस्ट के तह चलते हैं तो फिलन्थरोपिक एफर्ट सी है सारे तो भाशा में फिलन्थरोपिक एफर्ट सें आगे वो कह रहा है कि private philanthropic efforts for quality education will be encouraged thereby affirming the public good nature of education while protecting parents and communities from serious commercial practice. मतलब commercialization नहीं होने देंगे ये बात तो हम पहले से भी कह रहे हैं कि साब ट्रस्ट स्कूल चलाया करेंगी प्राइविट स्कूल और जो प्राइविट स्कूल होंगे वो ट्रस्ट चलाया करेंगी non-profit agencies होंगी वो profit निकामा सकेंगे उसके बावजूद education का commercialization इतना हो गया उसी philanthropic mode में कि आज देश के supreme court को भी कहना पड़ा कि ये teaching shops बनते जा रहे हैं हमारे schools वैसे में अगर हम अपनी policy में ये रखेंगे प्राइवेट philanthropic efforts for quality education will be encouraged मतलब आप private school education को encourage करने की policy लेके आयो 34 साल बाद और एक ऐसे समय में जब लोगों के jobs जा रहे हैं सारी दुनिया में जो भी progressive countries हैं उनके model हमारे सामने हैं कि वहां सारे के सारा school system सरकारी school system पे खड़ा हुआ है कुछ-कुछ लोग private school में अपने बच्चे को भेजते हैं मनमर जी से लेकिन हर बच्चे को सरकारी school में quality education मिलती है आप उस जिम्मेदारी से भागके quality education के लिए private school पे लोगों को छोड़ना चाहते हो यह इस education policy का मुझे लगता है सबसे बड़ा flaw है जो इस पर इन्होंने काम नहीं किया पाच्वा पॉइंट में रहा है कि यह कहते है कि बेड हम चार साल का करेंगे अच्छी बात है इसका मतलब यह है कि आप future teachers को quality पे लाना चाहते हो हम भी इसकी वकालत करते रहे हैं मैंने भी भारस सरकार के साथ education की meetings में इसकी मांग की है कि जब आप doctor बनाने के लिए चार साल की पढ़ाई करते हो एक छोटा सा mobile का software बनाने वाला आदमी आप एंशोर करते हो कि वो चार साल कम से कम पढ़काएगा तब mobile का software बना पाएगा आप एंशूर करते हो तो टीचिंग के लिए टीचर बनाने के लिए आप चार साल की पढ़ाई करो या हम भी मांग करते रहें लेकिन ये फ्यूचर टीचर के लिए प्रोग्राम है इस पर ये पॉलिसी अच्छे प्रस्ताव देती है लेकिन आज देश के 30 करोड बच्चे 80 लाख टीचर के जरीए पढ़ रहे हैं आज हमारे स्कूलों में उन 80 लाख टीचर को इस पॉलिसी में अच्छी लिखी बातों अच्छी विश्फुल थिंकिंग्स को इंप्लिमेंट करने में कैसे लगा होगे इस पॉलिसी में उसका कोई प्रोग्राम ने 80 लाख टीचर आज आज आपकी इंप्लिसी की अच्छी बातों को इंप्लिमेंट करने की जिम्मेदारी उनके सर पे है और मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि 2011 में 2009 में हमारे देश में एक प्रियोग हुआ लाके उसमें लिखा गया कि किसी भी बच्चे को फेल नहीं किया जाएगा और इस निसलिए प्रोग्राई सोच के साथ की गई थी लेकिन यही गलती वहाँ भी की गई थी अच्छी चीजें सोची गई लेकिन टीचर्स की ट्रेणिंग पर काम नहीं किया गया तो कोई नहीं हुआ और अंत में नो डिटेंशन पॉलिसी एक बहुत बड़ा विलेन बन गई एक बहुत शांदार आइडिया एक बहुत बड़े विलेन के रूप में सामने आया जिसको पूरे देशने महावल बना कि इसको वापस लिया जाए अगर आप 80,000,000 टीचर्स के continuous उनकी quality enhancement पे उनके trainings पर उनके exposure पर काम नहीं करोगे इसमें लखी हुई अच्छी चीज़ों को implement कराने में उनकी training की विवस्ता नहीं करोगे आप future teacher तो चार साल बाद आना शुरू होगा जब आप लागू करोगे उसके बाद धीरे धीरे उनकी संख्या बढ़ेगी तब तक यह से हजाए टीचर्स आपकी इन चीज़ों को कैसे implement करेंगे उसका खाका आपने नहीं बनाया इसलिए मैंने कहा कि या तो policy चुप है या भ्रहमित है फिर चटा point मेरा है कि vocational को प्रमोट करेगी policy अच्छी बात है हम भी कहते रहें vocational को प्रमोट है इस पर लेकिन आज भी कर रहे हैं vocational को प्रमोट तो आप फिर आज सफल क्यों नहीं हो पा रहे सफल इसलिए नहीं हो अरे क्योंकि vocational के subjects को आपने higher education में सम्मान नहीं दिया आज दिल्ली इनवस्टी के admission में vocational school में vocational subject लेने वाले बच्चों का subject कोई counting नहीं हो इस school में vocational subject लेने वाला बच्चे को DU में कोई admission नहीं नहीं दिलता vocational subject के आधार पार फिर बच्चे क्यों vocational करेगा बतलब vocational education को सम्मानित कैसे बनाओगे बच्चे का आगे का admission का chain कैसे खुलेगा इस बारे में पूरी की पूरी policy एकदम silent है कि vocational की आगे admission की chain कैसे खुलेगी जो admission का बड़ा barrier है उसको कैसे उस road block को कैसे दूर करेगी उस पर policy कोई बात नहीं कहती सात्वा point है board exam policy कहती है कि board exam को easy किया जाएगा और बच्चों को दो बार option दिये जाएगे मुझे नहीं पता ये policy makers को किसने समझाए कि board exam को easy करने की ज़रूत है actually board exam को वो evaluate करने की ज़रूत है जो पढ़ाया जाना है paper कड़ा होगा की हलका होगा इस पर चर्चा पर आ गए जबकि होना ये चाहिए था कि रटने की ख्षमता की जगे समझने की ख्षमता का मुल्यंकन करने की बात करते हैं आज सारी की सारी परिक्षा प्रिणाली रटने की ख्षमता का मुल्यंकन करने पर लगी हुई है board भी उसी पर लगे हुए है तो board को रटने की ख्षमता की जगे समझने की ख्षमता का मुल्यंकन करने वाला board कैसे बनाया जाएगा अगर आप इस पर बात करते तो आप easy और hard का सवाल ही खतम हो जाता पर इसलिए मैंने कहा था कि वो पुरानी परंपराओन education की पुरानी समझ के बोज से ग्रसित हो गई है policy क्योंकि पहले भी माना जाता था board exam बहुत important है साल के अंत में 3 घंटे का एक board exam तै करेगा बच्चे ने कैसे पढ़ाई की आज भी आप वही कह रहे हो आप कह रहे हो उसको paper को थोड़ा easy कर देंगे बच्चा fail हो गया दोबारा option देंगे अरे बच्चा वह मांग रहा है समाज वह मांग रहा है आज दुनिया में education कैसे दी जा रही है सोचा तो होता उस पर policy पूरी तरह से fail है मैं गोल भी नहीं कहूंगा fail है easy करने का कोई मतलब नहीं है दुनिया भर में आज continuous evaluation हो रहा है बोर्ड एक्जाम का कोई मतलब नहीं रहा गया बोर्ड खत्म हो चुके हैं लेकिन हम अभी भी बोर्ड एक्जाम पर अठके हुए है यह एक बहुत बड़ा फ्लो है आठवा पॉइंट में रहे है कि पॉलिशी कहती है नेशनल टेस्टिंग एजनसी बनाई जाएगी मतलब NTA यह इसको ऐसे समझे है कि दूसरे देशों में से टी वगरा एक्जाम होते हैं सेट वगरा के एक्जाम होते हैं अच्छी बात है नेशनल टेस्टिंग एजनसी बनाऊगे अब एक बच्चा जो बार्वी करके आ रहा है आप उसकी परिक्षा वो कहरें फिर मल्टिपल एक्जाम नहीं होंगे बहुत सारी उन्वेस्टी इ एक्जाम नहीं होंगे अच्छी बात है तो जब आप हाईर एजुकेशन में एंट्रेंस के लिए नेशनल टेस्ट लेही रहे हो तो फिर बोर्ड किसलिए ले रहे हो यह तो डूपलिकेशन है पर बोर्ड करका एक्जाम किसलिए बोर्ड का एक्जाम खत्म कर दो मुझे मैं और श्लिडी करूँगा और जरुद पड़ी तो फिर से आपके सामने होंगा है रेजुकेशन के पॉइंट्स को लेके और फिर भी एक प्राइमर फेसे एद दिन में ने किया है हमारी टीम ने किया है हाईर एजुकेशन हाईर एजुकेशन में सबसे जादा जोर दिया जागिया है कि साब मल्टिडिसिप्रियरी हाइर एजुकेशन इंस्टिट्ट्स बनाएंगे MDHEI, Multidisciplinary Higher Education Institute और ये कह रहें कि अगले 15-20 साल में देश के सारे स्कूल, सारे कॉलेजिस, सारे युनिवस्टीज को मल्टिडिसिप्रियरी बना देंगे आज का मॉडल क्या है ये समझ लीजे आज का मॉडल है एक तरफ हमारे सामने डेली उनिवस्टी जामिया, बनारस उनिवस्टी और देश की बहुत तमाम इंवस्टीज हैं ऐसी उनिवस्टीज हैं, आई-पी उनिवस्टी हैं, डिली की, multi-discipline journeys उनिवस्टीज हैं अब आप क्या कह रहे हो देश के सारे colleges और universities को multidisciplinary बनाएंगे mandatory यहां भूल कर रही है policy दोनों चीजों की जरूरत है multidisciplinary की भी जरूरत है आप multidisciplinary universities और colleges को और rich करो उनकी संख्या बढ़ाओ लेकिन यह specific universities ने इनको बरबाद मत करो आप कह रहे हो कि IIT में तो हम acting भी सिखाएंगे और FTI में इंजिनियर भी वैदा करेंगे यह कैसे होगा Film Training Institute actors देता रहा है देश को IIT देश के engineers देता रहा है आप कह रहे हो सबको multidisciplinary बना देएंगे तो IIT में acting सिखा करेंगे लोग आके और FTI में जाके लोग engineering सिखा करेंगे Sector specific universities और colleges की दुनिया भर में importance है आद बर्कले का music college देख लीजे Business colleges देख लीजे MIT जैसे colleges देख लीजे economics के colleges देख लीजे करेंगे वो सारे sector specific colleges है हम पता नहीं किस romanticism में आ गए multi-disciplinary के कि सारा कुछ multi-disciplinary की अपनी importance है आप करिए और अच्छा करिए अभी भी existing है लेकिन जो sector specific colleges universities हैं उनको तो बरबाद मत करिए ऐसा कैसे होगा कि IIT दिल्ली में कर जाके acting की class रो जाएगी और FTI में जाके engineering की class हो जाएगी आएम में जाके medical की class हो जाएगी और एमस में आके business management सिखाया जाएगा तो यह तो बरबाद कर देगा इस देश में प्रतिभाओं को निकालने का काम किया इन संस्थानों ने बड़े-बड़े sector specific संस्थानों में अगर हम अपने इस romanticism में इनको बरबाद कर देंगे तो कैसे काम चलेगा यह क्या विजन है यह तो इसी लिए मैंने कहा कि कई जगे फ्रम इतर दूसरा मैंने बिवक के लिए कहा एक जगए policy बात करतीidan बटा करतीये लेकिन आज बच्चा बिवक में नहीं जाना चाहता हमने भी 9 कॉलिश रोक है बीवक के नहीं नहीं जाना चाहता बच्चा कम बच्चे जाना चाहता है क्यों नहीं जाना चाहता मैंने पता किया बोला सब क्या करेंगे जाके देश भर में नौकरियों के जो रिकृट्मेंट रूल से अरार से उसमें बीवक की कोई मानेता नहीं है आज एक BWOC करने वाला बच्चा IS को नहीं बन सकता आप कहने को तो कहते हो bachelor of vocational प्रदान्वंतरी जी skill India और vocational की बात करते हैं पॉलिसी कहती है साब बीवाग को बढ़ाएंगे हम वोकेशनल को बढ़ाएंगे लेकिन अगर एक बीवाग करने वाला बच्चा वोकेशनल में बैचलर की डिगरी लेने वाला बच्चा अगर आप उसको कहोगे नहीं जी तुम बैचलर तो हो पर वो वाले नहीं है जिसको हम आइस बना सकते हैं वो वाले नहीं है जो इसको हम UPSC exam दिला सकते हैं फिर कहें को बढ़ावाद दे रहे हो यार किसको आप भ्रमित करने कोशिश कर रहे हो तो BWOP के साथ करती है पुरी की पुरी devi के स्टीम के साथ में बहुत को करती है आखरी point मेरा critical यह है वो फूरा का पूरी policy में इस पूर्ट मिसिंग है स्पोर्स नहीं पता क्यूं सकता है इस्पोर्स के अलग policy बना बहुत critical रखे इसको लेके जिसकी वज़े से मुझे लगता है policy देश को कोई दशा और दिशा नहीं दे पाएगी देश की दिशा education को और confuse करेगी और कई जगे तो और damage करेगी करना क्या है मैं सिर्फ critical point नहीं लेका है मैं तीन पॉइंट आपके सामने रख रहा हूं पहला तो हो सकता है अगर यह तै हो सकता है कि देश का राजगोशिय घाटा इस से कम नहीं होगा तो फिर education budget को लेके भी कानून हो सकता है अगर आप education की मतला आप सरकार का घाटा कितना होगा इसको तै कर सकते हैं कानून बना के कि इससे नीचे का घाटा नहीं करने देंगे तो आप education का budget का कानून क्यों नहीं बना देते हैं इस policy में लिखने से budget नहीं आएगा आपको budget का कानून बनाना पड़ेगा कि केंद्र और राज्य सरकार सब की सब 6% of GDP education budget पे कम से कम खर्ज करेंगी यह mandatory होगा देश में जब तक यह कानून नहीं बनाओगे इस policy में लिखी हुई बातें ख्याली पुलाव हैं मिड़े मिल के लिए पैसा कहां से लाओ इतने सारे teachers के लिए recruitment कहां से करोगे पैसा ही नहीं है आपके पास में दूसरा existing जो teachers हैं उनको national international level की training दिलवाईए जब तक आप अपनी 80 लाग teachers को ignore करते रहोगे उसको injustice करते रहोगे उसके साथ उसको आप नए teachers के लिए अच्छी training कराईए अच्छे प्रोगाम चलाईए लेकिन existing teacher को दुनिया दिखाईए उसको दुनिया के education system दिखाईए देश के अच्छे education system दिखाईए उस पर पैसा खर्च करिए उसको priority दीजिए अच्छी चीजे और अच्छी चीजे दुनिया जो अच्छे education practices दुनिया भर में हो रही हैं उनको अगर आप समझना चाहते हैं तो अपने teacher को भीचिये माप हमने दिल्ली में प्रयोक सफलता पूरवक किया और चल रहा है तो आप उसको policy में priority देनी पड़ेगी और तीसरा और आखरी point जो में मेरे suggestions में कि यह over regulation के मोहमाया से बाहर निकलिए हम ये commission बना देंगे ये department बना देंग कर दो कि उसको school inspector की ज़रती ना पड़े school inspection system कर दो अच्छा होता कि आज हम जब 2020 में खड़े हैं हम खड़े हो के कह रहे होते हमने अपनी education policy में लिखा है कि सरकारी school system बहुत बढ़िया चलाएंगे हम और हम school inspector system खत्म कर देंगे training system इतना अच्छा कर देंगे fund इतना लेकर आ करो टीशर्स की सांदार training सुनिश्चित करो और over regulation खत्म करो यह इस policy में होने चाहिए थे वो तीनों नहीं है अभी भी वक्त है मैं request करूंगा केंद सरकार से भी और उनको लिखूंगा भी कि आप इसको ठीक कर लीजे यह अगले 20-25-30 साल के लिए policy बन रही है ऐसा मजाक मत करिये देश के साथ. Thank you.